हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे complement system के बारे में। तो complement system basically it is a part of immune system which is responsible for enhancement of immunity और इंप्रूवमेंट ऑफ immune response. समझे? Complement वर्ड का मीनिंग क्या होता है? एनहेंसमेंट और ऑगमेंट, है ना, इंप्रूव करना, इंक्रीज करना। तो जो हमारी इम्यूनिटी है या immune response है उसको इंप्रूव करने का काम होता है हमारे complement system का। तो इसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो complement system में होता क्या है, mainly mainly more than thirty different plasma proteins होते हैं इसके अंदर, ठीक है। प्लाज्मा प्रोटीन्स है ना, जैसे एल्ब्यूमिन हो गया, ग्लोब्यूलिन्स हो गया, फाइब्रोजन हो गया। तो ग्लोब्यूलिन सेगमेंट के अंदर कुछ प्लाज्मा प्रोटीन होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं complement proteins, ठीक है। तो मेनली ये सिंथेसाइज्ड होते हैं कहाँ पे? लिवर में, बट कुछ कुछ जीआईटी म्यूकोजा वगैरह में भी हमें मिलते हैं। तो मैंने आपके लिए ना जो मोस्ट important आपको याद रखने की जरूरत है वो सारे complement proteins यहाँ पे लिख दिए हैं। इसमें मेनली है C one to C nine, C one, C two, C three, इस तरह से सी वन से लेके सी नाइन तक। Complement protein B, D, properdin, M A S P one, two, three, इस तरह से, ठीक है। तो ये सारे बहुत ज्यादा important है जिनका हम आगे फर्दर यूज करेंगे फर्दर समझने के लिए इस टॉपिक को, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स देख के प्लीज घबराइएगा मत, मैं सबको सिंप्लीफाई कर दूंगा जैसे जैसे हम टॉपिक में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले चीज समझनी है कि जब भी बॉडी के अंदर कोई इंफेक्शन होता नहीं है, बिल्कुल अब्सेंट है, तो हमारे सर्कुलेशन में, हमारे प्लाज्मा में, हमारे ब्लड में ये प्रोटीन सर्कुलेट करते रहते हैं इनएक्टिव फॉर्म में, वो भी, ठीक है, इनएक्टिव फॉर्म में ये सर्कुलेट करते रहते हैं। सी, जब उनका ना एक्टिवेशन होता है, जब ये एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है, तब ये क्या करते हैं, ये complement करते हैं इम्यूनिटी को, है ना। एक्टिवेशन के बाद ये काम शुरू करते हैं अपना कि चलो हमें कुछ मिला है तो अब हम एक्टिवेट हो गए, अब लेट्स फाइट टुगेदर, है ना। टुगेदर किसके? एंटीबॉडीज के या जो फेगोसिटिक सेल्स होते हैं उनके साथ मिलके ये काम करते हैं। सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा, don't worry. But main role क्या है complement system का? टू एनहेंसेस और complement the immunity और immune response. Now see how complement system gets activated. Normally तो सर्कुलेशन में ये प्रोटीन्स घूमते रहते हैं, इन्हें मतलब ये इनएक्टिव फॉर्म में रहते हैं, तो एक्टिवेट होते कैसे हैं? What triggers them to become activated, है ना, कि काम करने के लिए रेडी किस तरह से होते हैं ये। तो होता क्या है, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स, ठीक है, पहली चीज है ये। तो एंटीजन क्या है? Antigen is something foreign to the body, या फिर जो बॉडी को नहीं चाहिए, बॉडी उसे एनिमी की तरह ट्रीट कर रही है, दुश्मन की तरह ट्रीट कर रही है, ठीक है। एंटीबॉडी क्या है? उसके रिस्पॉन्स में बना हुआ एक प्रोटीन मॉलिक्यूल समझ सकते हैं आप, है ना। तो ये दोनों आपस में बाइंड हो जाते हैं, ठीक है, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, ठीक है। तब ये जैसे ये कॉम्प्लेक्स बन चुका होगा ना ब्लड में, सर्कुलेशन में, जहां पे भी, तो ये complement को एक्टिवेट कर देगा। तो ये कौन से Pathway को एक्टिवेट करता है? classical pathway को एक्टिवेट करता है, ठीक है। ये मैं फर्दर एक्सप्लेन करूंगा क्लासिकल में क्या होता है या alternative में क्या होता है, ठीक है। नाउ सी, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा या कुछ होगा तो बहुत सारे टॉक्सिन्स वगैरह रिलीज होते हैं, एंडोटॉक्सिन्स, लाइपोपॉलीसेकेराइड्स जो होते हैं उनके, है ना। तो ये सब चीजें भी ट्रिगर करती हैं complement proteins को, है ना, और वो एक्टिवेट होते हैं। तो ये कौन सा पार्ट एक्टिवेट करता है? alternative pathway एक्टिवेट होता है इस चीज से, बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन से। अब तीसरे नंबर पे क्या है गाइस, देखिए किसी भी पैथोजन के सरफेस पे बहुत सारी शुगर मोइटीज होती है ना, शुगर मॉलिक्यूल्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स होते हैं, है ना, जैसे कि मैनोज होता है बहुत सारे बैक्टीरियल सरफेसेस पे, ठीक है, किसी भी पैथोजन के सरफेस पे। तो वो कौन सा पार्ट एक्टिवेट करता है? वो करता है lectin pathway को एक्टिवेट करता है, ठीक है। अभी ये तीनों का आपको सिर्फ नाम ही समझना है, मैं आपको फर्दर एक्सप्लेन करूंगा कि इन तीनों में क्या डिफरेंस है या कैसे होता है ये, है ना। तो इन तरीकों से जो हमारा complement system है या complement proteins है वो एक्टिवेटेड हो जाते हैं। अब बात करते हैं तो फर्दर वो क्या करते हैं, मतलब अब एक्टिवेट हो गए, पूरा काम पे रेडी है एकदम, तो अब वो फर्दर करते क्या है, है ना। सो, सबसे पहले हम उठाते हैं classical pathway को, ठीक है। classical pathway में क्या होता है, तो see what is classical pathway. Classical pathway में मैंने बताया था कि complement proteins का एक्टिवेशन कहां से होता है, जब एंटीजन और एंटीबॉडी आईजीजी और आईजीएम, है ना, इनका कॉम्प्लेक्स बनता है सर्कुलेशन में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिखा रहा है पहले पार्ट में, पहली जो इमेज है इसमें आपको दिखा रहा है कि इम्यून कॉम्प्लेक्स बना हुआ है। अब यहाँ पे एक चीज important है देखने की, आईजीजी के दो मॉलिक्यूल चाहिए और आईजीएम क्योंकि पेंटामर है तो उसको एक मॉलिक्यूल सफिशिएंट है complement एक्टिवेशन के लिए। अब ऐसा क्यों जरूरी है, है ना, तो शुरुआत होती है C1 complement से, complement नंबर C1, ठीक है, जिसके तीन पार्ट होते हैं बेसिकली। तो ये ट्यूलिप शेप्ड होता है, है ना, ट्यूलिप जैसे फ्लावर होता है ना, इन्वर्टेड फ्लावर शेप्ड है। तो एटलीस्ट इसके दो हेड यहाँ पे और यहाँ पे जुड़ने चाहिए, ठीक है। इट इज important, इसका स्ट्रक्चर ही ऐसा है, तभी हमें आईजीजी की टू एंटीबॉडीज एटलीस्ट चाहिए। तो सी होता क्या है, complement नंबर C1, जैसा कि मैंने बताया था ना, complement C1 to C9 होता है, तो classical pathway में C1 to C9 हो रहा है, है ना। तो सबसे पहले इस कॉम्प्लेक्स को देख के जो एक्टिवेट होगा वो होगा complement नंबर C1, है ना। इस तरह से वो एंटीबॉडी के बीच में इस तरह से आपका जाके बाइंड हो जाएगा। इस चीज को बोलेंगे हम complement फिक्सेशन, ठीक है। एफसी पोर्शन ऑफ एंटीबॉडी से आपका एक C1 number complement bind हो गया और उसने फर्दर अपने पार्ट होते हैं उसके C1q, R, S, ये सारे एक्टिवेट हो गए। इस चीज को बोलते हैं हम complement फिक्सेशन। तो ठीक है, अब C1 पूरी तरह से activated है तो ये क्या करता है, ये C4 को, जो complement नंबर C4 है उसको क्लीव करता है C4A में और C4B में, ठीक है। इस तरह से C4 है उसको क्लीव करेगा C4B और C4A। अब हमेशा याद रखिएगा, इस रूल है ये complement system का कि जो ए सेगमेंट होता है ना वो गोज अवे हो जाता है, मतलब वो चला जाता है बाहर, है ना, और B फोर बाउंड, वो बाउंड करता है, ठीक है। तो C4B बाइंड करेगा आपका और ए जो है anaphylatoxin की तरह काम करता है, वो मैं फर्दर एक्सप्लेन करूंगा, वो बाहर चला जाता है ना, आउट। बट इसके साथ एक एक्सेप्शन भी आता है, वो है C2 के केस में, है ना। C2 में क्या होता है कि जो ए वाला फ्रेगमेंट है वो आपका बाइंड करता है और बी वाला फ्रेगमेंट आपका चला जाता है, है ना। जो बड़ा वाला फ्रेगमेंट होता है वो हमेशा बाइंड करता है, तो C2A is larger fragment, ठीक है, और C2B is smaller, तो वो चला जाएगा और बड़ा वाला जो है वो बाइंड करेगा। तो हर जगह तो बी वाला सेगमेंट जो होता है ना, C4B है ना, अ, C5B, जो G, B भी लग रहा है ना, B मतलब बाइंडिंग फ्रेगमेंट, ठीक है। ए वो होता है जो चला जाता है, सिर्फ C2A के केस में ए बाइंड कर रहा है और बाकी हर जगह आपका C4B, C5B, B ही बाइंड करेगा, C3B। तो अब समझिए C1 के बाद, C1 के एक्टिवेशन के बाद क्या होता है, है ना। C1 के एक्टिवेशन के बाद C4 को तोड़ दिया जाता है, क्लीव हो जाता है C4B और C4A में। ए फ्रेगमेंट अपना आउट चला जाता है और C4B यहाँ पे आके C4B बाइंड कर जाता है, ठीक है। नाउ अब C4B टूटा तो उसके बाद बारी आती है C2 की, complement number C2। C2 में मैंने बताया था कि A वाला फ्रेगमेंट बड़ा है तो वो वाला अटैच हो जाता है और C2B आपका आउट अवे चला जाता है, ठीक है। तो अभी ये बन गया आपका मॉलिक्यूल C4B2A, है ना। समझिए आप इस चीज को समझिए, कंफ्यूजन नहीं होना है। C4B मतलब 4B वाला हमारे पास रुका है और 2A, 2A, तो जो बाइंडिंग फ्रेगमेंट है उसको लेके हमने दिया, ये एक्ट कर रहा है एज अ C3 कन्वर्टेज, है ना। ये अब काम करेगा C3 के कन्वर्जन में। तो C3 का कन्वर्जन कैसे होगा, C3 टूटेगा C3A में, C3B में, ठीक है। अब C3A और B में टूटा तो मैंने बताया था हर जगह B वाला फ्रेगमेंट है वो बाइंड करता है और A वाला गोज अवे, है ना, वो आउट चले जाता है, ठीक है। A से अवे, है ना, वो दूर चला जाता है, और B से बाइंड, वो बाइंड करता है हर जगह एक्सेप्ट 2 के लिए, C2 के लिए, है ना।
तो इसी तरह से इसमें भी ए चला गया और बी रह गया। तो इसी तरह से अब क्या बन गया, complement four B two A जो कि सी थ्री कन्वर्टेज था, अब थ्री बी भी जुड़ गया तो थ्री बी आ गया ये, तो C four B two A three B C five convertase. तो गाइस अब ये सारा कंबाइन हो गया, यानी कि जो सी थ्री वाला पार्ट था तो थ्री बी फ्रेगमेंट जुड़ गया, तो अब ये बन गया सी फाइव कन्वर्टेज, ठीक है। अब ये सी फाइव कन्वर्टेज भी क्या करेगा, ए वाला गो अवे, बी वाला बाइंड, सरफेस पे बाइंड कर जाएगा। तो इस तरह का आपका complement कैस्केड चलता है। अब आ जाते हैं सी फाइव बी के बाद। सी फाइव बी के बाद क्या होता है गाइस, टर्मिनल कॉम्प्लीमेंट्स जो प्रोटीन्स होते हैं वो जुड़ने लगते हैं, ठीक है, एडिशन होने लगता है। जैसे कि सी फाइव बी से वो इनिशिएट होगा, सिक्स जुड़ेगा, सेवन जुड़ेगा, एट जुड़ेगा, देन फर्दर नाइन जुड़ेगा। जब तक एट तक जुड़ता है ना गाइस, तब तक माइंड वो पोर्स बनने लगते हैं बैक्टीरिया की सेल वॉल के अंदर, है ना, पोरिन्स की तरह काम करते हैं, ये पोर बना देते हैं, छेद बना देते हैं बैक्टीरिया की मेम्ब्रेन के अंदर, ठीक है। एट तक ही, है ना, ये पूरा कॉम्प्लेक्स नहीं है, membrane attack complex बोलते हैं, जो कि कुछ इस तरह से आपको दिखेगा, है ना। एट तक जुड़ने के बाद टर्मिनल कॉम्प्लीमेंट्स बोलते हैं, C five B six seven eight, eight के बाद लगभग बहुत सारे मॉलिक्यूल जुड़ेंगे आपके सी नाइन के, है ना, सी नाइन प्रोटीन के, complement नंबर सी नाइन के। तब ये ड्रिल करेगा हंड्रेड नैनोमीटर का hole in the bacterial cell, जिस चीज को जाना जाता है membrane attack complex से, ठीक है। आप ये समझ लीजिए कितना क्रूअल वे है या फिर कितना तड़पाने वाला वे है किसी बैक्टीरिया को मारने के लिए, है ना। हमने एक तरह से ड्रिल मशीन के थ्रू उसकी बॉडी में, यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी इमेज देख सकते हैं आप, है ना, इस तरह से छेद कर दिया। अब क्या है, छेद कर दिया तो उसके जो अंदर का चीज है वो बाहर आने लगेगा और बाहर का चीज है वो अंदर जाने लगेगा। इस चीज से क्रिएट होगा ऑस्मोटिक इम्बैलेंस उसकी बॉडी में, और वो बैक्टीरिया जो है वो डेथ हो जाएगी उसकी, मर जाएगा वो, ठीक है। आप इस तरह से देख सकते हैं, मल्टीपल जब काम करते हैं तो इस तरह से पूरे पूरे मतलब membrane attack complex पोर्स बना देता है बैक्टीरिया की मेम्ब्रेन में, तो बैक्टीरिया वैसे ही मर जाएगा ऑस्मोटिक इम्बैलेंस की वजह से। तो this is about the classical pathway of complement system, ठीक है। अब मोर और लेस सेम ही होते हैं तीनों pathway, lectin pathway, alternative pathway, थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो डिफरेंस मैं आपको फर्दर एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है। Now let's move on to alternative pathway. What is an alternative pathway, ठीक है। तो alternative pathway का सबसे मेन पॉइंट है आपका इन एक्टिवेशन क्या होता है, है ना, एक्टिवेशन कैसे होता है? तो बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन, है ना, या फिर lipopolysaccharide of gram negative cell wall, है ना, ये सब चीज क्या करते हैं, ये सब ट्रिगर करते हैं alternative pathway को। तो alternative pathway कैसे एक्टिवेट होता है? सो alternative pathway में होता क्या है गाइस, जो complement नंबर सी थ्री है उसका स्पॉन्टेनियस हाइड्रोलिसिस हो जाता है। तो कौन सी फ्रेगमेंट बनी? सिंपल है, ए और बी, बी बाइंड करेगी, ए चली जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से बनी, है ना, स्पॉन्टेनियस, ये अपने आप हो गया जैसे ही जीएनवी सेल वॉल का लाइपोपॉलीसेकेराइड या बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन सर्कुलेशन में मिला, इस तरह से, ठीक है। तो ये स्पॉन्टेनियसली एक्टिवेट हो गया डायरेक्ट सी थ्री से, है ना। ए बी फ्रेगमेंट में टूटा, बी वहीं पे रही, ए चला गया, गोज अवे सर्कुलेशन में, ठीक है। अब यहाँ पे complement नंबर बी की बात आती है, है ना। अब इसके साथ बी ऐड हो गया, C three B plus B, है ना। अब जो complement नंबर डी है उसकी प्रेजेंस में बी भी टूटा, बी का भी ए फ्रेगमेंट था वो सर्कुलेशन में चला गया और जो बी फ्रेगमेंट था स्मॉल बी वाला वो बाइंड कर गया। तो सी थ्री बी था और बी के दो फ्रेगमेंट में ए चला गया, बी बाइंड हो गया, ठीक है। और ये जो complement नंबर पी है वो स्टेबलाइजेशन का काम करता है इस कॉम्प्लेक्स का, है ना, स्टेबलाइज। और इस पूरे कॉम्प्लेक्स जो बना उसको बोला हमने सी थ्री कन्वर्टेज। सिंपल लाइक जैसे classical pathway में एक सी थ्री कन्वर्टेज बना था, इसमें भी सी थ्री कन्वर्टेज बना, ठीक है। अब सी थ्री कन्वर्टेज क्या करता है, सी थ्री को तोड़ता है, अगेन सी थ्री का ए पार्ट में टूटा और बी पार्ट में टूटा, ठीक है। बट यहाँ पे क्या हुआ, जब पहले ही ये काम हो चुका था तो दोबारा क्यों हुआ, है ना। इसे बोलते हैं फीडबैक लूप। इसमें क्या होता है, भयंकर opsonization होती है, ठीक है। बहुत सारे C three B molecule direct bacteria पे आके चिपक जाते हैं, है ना, और फेगोसिटिक सेल्स या किसी भी तरह से वो चीज डिस्ट्रॉय कर देते हैं, ठीक है। मिलियंस में चिपक जाते हैं within two to five minute, okay. जब ये लूप बन जाता है, फीडबैक लूप बोलते हैं इसे, है ना। दो बार सी थ्री एक्टिवेट हो रहा है। तो अब क्या है, सी थ्री बी, बी का बी वाला फ्रेगमेंट और सी थ्री बी का जो यहाँ पे बना ये वाला फ्रेगमेंट, ये हो गया C five convertase. Simple classical pathway की तरह सी फाइव बी वैसे ही टूटेगा, ए चला जाएगा, बी स्टेज, और फिर सिक्स सेवन एट नाइन लग के, आ, एट के साथ टेन एम एम और जैसे ही नाइन लग जाएगा तो हंड्रेड नैनोमीटर का पोर क्रिएट हो जाएगा, membrane attack complex बन जाएगा। तो कहानी तो ऑलमोस्ट सेम की है, सिंपल जस्ट थोड़े बहुत स्टेप्स जो है वो चेंज है alternative pathway में। सो, कोई भी डाउट हो आप पूछ सकते हैं comment में, है ना, समझ नहीं आ रहा हो, ठीक है। तो this is all about alternative pathway, है ना, alternative pathway कैसे काम करता है, ठीक है। Now see what is lectin pathway, है ना, lectin.
तो lectin pathway में होता क्या है guys, suppose this is bacteria, है ना। बैक्टीरिया के ऊपर काफी सारी शुगर मोइटीज होती है ना, शुगर सरफेसेस होती है, जैसे कि मैनोज शुगर की हो गई। तो हमारे बॉडीज में प्रोटीन्स होते हैं जैसे कि मैनोज बाइंडिंग लेक्टिन्स, है ना, ये प्रोटीन हो गए, मेम्ब्रेन एसोसिएटेड सेराइन प्रोटीएज वन टू, ये सब। तो जो इस तरह का कॉम्प्लेक्स अगर बना हमारी बॉडी में, है ना, बैक्टीरियल सरफेस के ऊपर, तो होता क्या है, सीधे सी फोर एक्टिवेट होता है, then C two, C three, C five, है ना, इस तरह से क्लीवेज और एक्टिवेट होता है ना। इसमें भी सब कुछ वही होगा, सी फोर ए निकलेगा, बी बाइंड होगा, टू ए निकलेगा, इस तरह से, है ना, सेम जैसे क्लासिकल या alternative में होता है, है ना, सिर्फ इतना सा डिफरेंस है कि कैसे हो रहा है। बाकी फिर इसमें भी फाइनल membrane attack complex बनेगा और डिस्ट्रक्शन हो जाएगा इस वाले बैक्टीरिया का पोर बना के, ठीक है। तो this is about the lectin pathway, ठीक है। आप एक Pathway समझ लेंगे तो आपको बाकी Pathway समझने में बहुत इजी हो जाएगा, ठीक है। क्लासिकल आप समझ लीजिए, बाकी थोड़ा थोड़ा चेंजेस है और सब समझ में आ जाएगा। नाउ समरी के तौर पे देखो, बहुत फटाफट से समराइज कर सकते हैं। एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स था classical pathway में, सी वन बना, दोनों एंटीबॉडी के बीच में आईजीजी के टू मॉलिक्यूल के बीच में बाइंड किया था, then C four, C two, C three convertase बना फिर, और सी फाइव कन्वर्टेज बना, फाइव के बाद B six seven eight nine ten और कॉम्प्लेक्स बना, ठीक है। alternative pathway में क्या है, लाइपोपॉलीसेकेराइड सरफेस है, है ना, एंडोटॉक्सिन है, ये सबने क्या किया, सी थ्री बी बना, spontaneous hydrolysis of C three complement, है ना, फैक्टर बी डी वहां पे थे तो सी थ्री कन्वर्टेज बना उनका वाला, C five convertase, then membrane attack complex, है ना। सिंपल पैथोजन की सरफेस पे कार्बोहाइड्रेट होते हैं, मैनोज बाइंडिंग लेक्टिन्स वहां पे बाइंड करते हैं और सेराइन प्रोटीजेस भी बाइंड करते हैं। फोर एक्टिवेट होता है, टू एक्टिवेट होता है, कन्वर्टेज होता है, सी फाइव कन्वर्टेज, देन फिर membrane attack complex. सिंपल है, एक Pathway याद कर लो, आपका पूरा ऐसे ही याद हो जाएगा ये चीज, ठीक है। This is summary. Now see, now चलो ये सब तो जो हुआ हो सो हुआ, है ना। अब हमने देखा था कि complement की, जैसे मान लो सी थ्री टूटा, complement नंबर सी थ्री टूटा, ठीक है, तो वो एक तो बी फ्रेगमेंट थी, स्मॉल बी फ्रेगमेंट, है ना, और एक एक फ्रेगमेंट में टूटा, C three A C three B, ठीक है। तो जो ए वाली फ्रेगमेंट था वो गोस अवे हो जा रही थी, मतलब वो सर्कुलेशन में चली जा रही थी, है ना। क्या हो रहा था उसके साथ, तो वो c5a, c4a, c3a वो एक्ट कर रही थी एज अ anaphylatoxins, है ना। anaphylatoxins क्या होते हैं, जो कि एनाफाइलैक्टिक रिएक्शन में इन्वॉल्व होते हैं, यानी कि या फिर बोल सकते हैं एक तरह का स्ट्रॉन्ग immune response की स्टेज को बोलते हैं, है ना। तो इसमें होता क्या है, जैसे c5a क्या कर रहा है, वो वेजोडाइलेशन करेगा और वास्कुलर परमेबिलिटी को इंक्रीज कर देगा, है ना। तो क्या होगा, ज्यादा ब्लड आएगा, है ना, ज्यादा वहां पे इन्फ्लेमेशन होगा। अब C3a, 4a, 5a तीनों क्या है, बेसिकली ये आपका मास्ट सेल एक्टिवेट करते हैं, है ना। मास्ट सेल एक्टिवेट होगा तो वो फर्दर अपने इन्फ्लेमेटरी मॉलिक्यूल्स, इन्फ्लेमेटरी ग्रेन्यूल्स वगैरह रिलीज करेगी, है ना। तो उससे क्या है, immune response ट्रिगर होगा। और क्या करता है c5a, तो न्यूट्रोफिल का एक्टिवेशन करता है, है ना। तो जो ए वाले फ्रेगमेंट थे वो सारे इस तरह से इन्फ्लेमेशन के रोल में आते हैं हमारे, ठीक है, एक्ट करते हैं एज अ anaphylatoxins. Now opsonization की बात करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने बता रहा था कि कुछ फ्रेगमेंट टूटती है तो बी वाला पोर्शन है, c3b में क्या है, c3b एक एक्ट करता है एज अ ऑप्सोनिन, है ना, ऑप्सोनिन की तरह एक्ट करता है। What is opsonin? Opsonin is a basically a molecule जो कि एक तरफ तो बाइंड करेगा आपका पैथोजन को और एक तरफ उसके रिसेप्टर्स होते हैं किस पे, हमारे इम्यून इम्यून सेल्स पे, यानी कि फेगोसिटिक सेल्स पे। तो इस डायग्राम में समझिए बेसिकली opsonization होता क्या है, है ना। यहाँ पे सपोज ये पैथोजन है ग्रीन कलर का, ठीक है। अब ऑप्सोनिन्स यानी कि c3b मॉलिक्यूल जाके बाइंड कर गया उसके ऊपर, ठीक है। c3b मैंने बताया ना बाइंड कर जाते हैं बहुत सारे, बाइंड कर गया। तो अब क्या है, अब ये फेगोसिटिक सेल है उसको ये जो पैथोजन है वो और ज्यादा डिलीशियस लग गया, है ना। c3b act as a jam, कि मतलब खाने में मजा आएगा अब इसको, है ना, इजी है पकड़ने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से वो अपने रिसेप्टर से इसको c3b मॉलिक्यूल को जो कि अटैच्ड है पैथोजन से इस तरह से कैप्चर कर लेगा, है ना। वो डिलीशियस बना देता है एक तरह से उसके खाने को c3b मॉलिक्यूल, है ना। तो वो एक्ट कर रहा है एज ए ऑप्सोनिन, है ना। तो opsonization is nothing but a modification of phagocytosis, है ना। फेगोसाइटोसिस में क्या है, खुद से एफर्ट करके वो एंडोसाइटोस वगैरह करके वो खा रहा है, बट यहाँ पे क्या है, उसको उसके ऊपर क्रीम लगी हुई है ना, जैम लगा हुआ है खाने के लिए, बेसिकली डिलीशियस बना दिया है। किसने बना दिया है, c3b मॉलिक्यूल ने, जो कि एक्ट कर रहा है एज अ ऑप्सोनिन, ठीक है। तो इस तरह से वो उसको आसान हो जाएगा बहुत ज्यादा खाना, है ना, ठीक है। तो दिस इज कॉल्ड opsonization, है ना। इसके बारे में आप और ज्यादा पढ़ सकते हैं, एक मैंने सेपरेट वीडियो बना रखा है चैनल पे, आप देख सकते हैं जाके, ठीक है।
Now final is MAC, जैसा मैंने एक्सप्लेन किया था, है ना, बहुत सारे complement, टर्मिनल complement proteins मिलके एक ड्रिल मशीन से छेद कर देते हैं, पोर बना देते हैं बड़ा सा, ठीक है, जिससे कंटेंट अंदर बाहर होने लगता है अनकंट्रोल्ड, जिससे बैक्टीरिया का ऑस्मोटिक इम्बैलेंस हो जाता है और वो मर जाता है। So this is the basically one of the cruel way of killing anyone, है ना। किसी भी बैक्टीरिया को मारने का सबसे क्रूर तरीका जो है वो यही हो सकता है कि उसके मेम्ब्रेन में हम बहुत सारे पोर्स क्रिएट करते हैं जिससे उसका मरना तय हो जाए, ठीक है। तो this is what our terminal complement proteins do, है ना, c5b से लेके C9 तक, ठीक है। नाउ complement से एसोसिएटेड कुछ डिजीज होती है जो कि बहुत important है हमारे लिए जानना, क्योंकि ये complement प्रोटीन हमने सुना नहीं है कि कोई भी बंदा complement का टेस्ट कराने गया है, है ना, बहुत रेयर सुनते हैं ना, because these are rare diseases, ठीक है। Complement deficiency is a rare disease, ठीक है। तो होता क्या है, सी जिसको भी टर्मिनल कॉम्प्लीमेंट्स की डिफिशियंसी होगी, मैं यहाँ पे important ही एक्सप्लेन करूंगा, बाकी वो जो सारी है वो आप पढ़ सकते हैं। टर्मिनल कॉम्प्लीमेंट्स यानी कि जो पोर बनाने वाला मैकेनिज्म था, है ना, अगर वो नहीं है, inability to form membrane attack complex, ठीक है, तो आपका जो ग्राम नेगेटिव इन्फेक्शन है वो बार बार होगा, है ना, रिकरेंट नाइजीरियल इन्फेक्शंस, ठीक है, वो बार बार होगा, ठीक है, क्योंकि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जो होते थे ना वो, अ, membrane attack complex से मतलब जल्दी मर जाते थे, है ना। बेसिकली उसमें क्या है, बहुत पेप्टाइडोग्लाइकिन की, जैसे ग्राम पॉजिटिव में क्या होता है मोटी सी लेयर होती है ऊपर, है ना, पेप्टाइडोग्लाइकिन की, बट ऐसा कुछ होता नहीं है कि जीएनबी में, ग्राम नेगेटिव में, तो वो जल्दी मरते थे। बट जब ये एफिशिएंसी खत्म हो जाएगी, यानी कि टर्मिनल कॉम्प्लीमेंट्स की डेफिशिएंसी होगी, तो ये बनेगा नहीं कुछ, तो वो जिंदा रहेंगे और रिकरेंट निजेरियल इन्फेक्शन होंगे, ठीक है। अब इसी तरह से जैसे गाइस देखो सी वन प्रोटीन था तो उसके कुछ इनिबिटर होते हैं कि वो ज्यादा एक्टिवेट ना कर दे, है ना, तो उसका इनिबिटर नहीं है, ठीक है, इनिबिटर है ही नहीं, मतलब रेगुलेटरी प्रोटीन्स है ही नहीं, उसका रेगुलेशन कुछ नहीं होगा। तो unregulated activation of all activation pathway, C one जहाँ पे भी इन्वॉल्व है वहां पे पाथवेज में एक्टिवेशन हो जाएगा, ठीक है, उससे क्या होगा, एंजियोएडीमा होगा, है ना, ठीक है। उसी तरह से आप ये वाला important है सी डी फिफ्टी नाइन या फिर decay, decay accelerating factor C D fifty five, है ना, तो ये क्या है, ये भी रेगुलेटरी प्रोटीन्स है, है ना, ये होस्ट सेल के ऊपर रहते हैं, खासकर जैसे आरबीसीज के ऊपर ये रहते हैं ताकि complement इन्हें अपना एनिमी ना मार के डिस-, वो डिस्ट्रॉय ना करते, ठीक है, तो उस पे ये रहते हैं आरबीसीज वगैरह पे, है ना, डिके एक्सेलरेटिंग फैक्टर। तो जब ये चीज फेल हो जाती है, मतलब इस रेगुलेशन में डिफेक्ट होता है, तो जो membrane attack complex है वो होस्ट सेल को मारने लगता है, आरबीसी तोड़ने लगता है, जिसे बोलते हैं पीएनएच, है ना, paroxysmal nocturnal haemoglobinuria. Similarly C three complement की डिफिशियंसी है, c3b या ऑप्सोनिन्स वगैरह ये सब नहीं बन रहे हैं, तो आपको बार बार आ, ये पायोजेनिक इन्फेक्शंस होते हैं जिसके सिम्टम्स एसएलई लाइक होंगे, है ना, सी सिस्टमिक ल्यूपस एरिथ्रोमेटोसिस। तो this is about complement associated disease, है ना, जिसपे मैंने टिक लगाया है, जिसपे मैं सर्कल कर रहा हूँ, वो वाले मोस्ट important है, बट सारे आप पढ़ सकते हैं, सारे ही थोड़े थोड़े important. So this is how our complement system works, है ना। क्या क्या तरीके हैं बैक्टीरिया को मारने के, है ना, या तो उसमें छेद कर दो, है ना, उससे काम नहीं बन रहा तो c3b लिया, c3b जाके चिपक गया, उसे डिलीशियस मील की तरह एक शो किया, है ना, फेगोसिटिक सेल्स को, तो फेगोसिटिक सेल ने उसको खा लिया, ठीक है। इन्फ्लेमेशन बढ़ा दी, c5a, c4a, है ना, और सारे अपने दोस्त फेगोसिटिक सेल्स, है ना, मास्ट सेल को एक्टिवेट कर दिया, उसने ग्रेन्यूल्स रिलीज करे, बहुत सारे सेल आ गए, इन्फ्लेमेशन हो गया ना, फाइटिंग हो रही है। तो इतने सारे तरीके हैं जिससे complement system काम करता है, ठीक है। और ये डेफिनेटली बहुत important पार्ट है हमारे immune system का, जो कि हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करके रखता है एकदम, ठीक है। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, सो गाइस अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए या आपके कोई भी डाउट्स हैं इस टॉपिक से रिलेटेड वो आपको पूछना है, तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर बायो में मिल जाएगा। So thank you so much for watching, have an awesome day.